नए साल पर दिल्ली की राजपार्क थाना पुलिस को मिली बड़ी कामयाबी। गश्त के दौरान 5 हथियार बंद बदमाशों को धर दबोचा। नए साल की रात को किसी बड़ी वारदात को अंजाम देने की फिराक में थे आरोपी। लूट, डकैती, चोरी, स्नैचिंग जैसे मुकदमों में पहले भी जा चुके हैं जेल। पुलिस की गिरफ्त में खड़े ये पांचों आरोपी नए साल की रात को किसी बड़ी आपराधिक वारदात को अंजाम देने की फिराक में थे, लेकिन राजपार्क थाना पुलिस की मुस्तैदी ने इनके इरादों पर पानी फेर दिया। पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार ये पांचों आरोपी मंगोलपुरी इंडस्ट्रियल एरिया फेस वन के पास बने वाटर ट्रीटमेंट प्लांट पर खड़े होकर किसी वारदात को अंजाम देने की योजना बना रहे थे, लेकिन राजपार्क थाना पुलिस की टीम ने इन्हें मौके से धर दबोचा और इनके कब्जे से चार देसी कट्टे, पचास जिंदा कारतूस और चोरी की वारदात में इस्तेमाल होने वाले कई औजार व एक लोहे की मोटी छड़ समेत चोरी की दो महंगी मोटरसाइकिल व बियर की पेटी बरामद की है। और साथ ही ये सभी नए साल पर हर्ष फायरिंग की भी प्लान कर चुके थे, शायद इसलिए इनके पास से पचास जिंदा राउंड बरामद हुए हैं। दरअसल राजपार्क थाना पुलिस को इकतीस दिसंबर की देर रात गश्त के दौरान इन अपराधियों के बारे में एक पुख्ता और गुप्त सूचना मिली, जिसके बाद आला अधिकारियों के आदेश के बाद एसएचओ राजपार्क अशोक कुमार के नेतृत्व वाली SI Manish, head constable Rajesh, Manish और कांस्टेबल पवन की टीम, जो कि पहले से ही नए साल पर किए रात्रि कर्फ्यू में ड्यूटी पर तैनात थे, इस टीम ने मौके पर पहुंचकर इन अपराधियों की घेराबंदी कर धर दबोचा और इनके कब्जे से बड़ी मात्रा में हथियार बरामद किए। पूछताछ में इन्होंने पुलिस को बताया कि ये लोग यहां से पार्टी के बाद आसपास के इलाके में किसी ATM मशीन को तोड़कर Cash लूटने की फिराक में थे और उस पैसे से बर्फबारी का मजा लेने के लिए मनाली जाने का प्लान था, लेकिन उससे पहले ही पुलिस ने इन्हें पकड़ लिया और जब ये सभी पुलिस की गिरफ्त में हैं तो अपने आप को बेकसूर बता रहे हैं।
मैं सर पार्क के अंदर था।
अच्छा।
मेरे को तो पार्क में से लेके आए सर बस। ये सर मेरे गली के वहाँ पे रहते हैं, बस जानता नहीं, उनके साथ सिगरेट पीने के लिए रुका था सर मैं तो बस। मैं मैं सर मेरे को तो गाड़ी भी अपना रिक्शा चलाता हूँ, मैं बैटरी वाला सर।
पुलिस के अनुसार पकड़े गए पांचों आरोपी चोरी, लूटपाट, झपटमारी जैसी वारदातों को अंजाम देते हैं और इन पर कुल मिलाकर करीब डेढ़ दर्जन से ज्यादा आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं और अपने नशे की आदतों को पूरा करने के साथ-साथ ऐशो आराम की जिंदगी जीने की चाह में वारदातों को अंजाम देते थे। लेकिन एक तरफ कहां ये सभी मनाली जाकर मौज मस्ती करना चाहते थे, पर अब ये सलाखों के पीछे जाकर जेल की हवा खाएंगे।
बेशक इनकी गिरफ्तारी पुलिस के लिए एक बड़ी कामयाबी, लेकिन ऐसे समय में जब पुलिस चप्पे चप्पे पर मौजूद हो और जगह जगह बैरिकेटिंग हो, बावजूद इसके किसी वारदात को इतने हथियार लेकर अंजाम देने के लिए निकले ये, उससे साफ है कि अब राजधानी में अपराधियों को ना पुलिस का कोई खौफ है और ना ही कानून का कोई डर। दिल्ली से अपने सहयोगी फिरोज हसन के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट, HAMWATAN TV.